ड्रग्स की समस्या की जो देश में एक बड़ी समस्या के तौर पर उभरी है और इस पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने एक बड़ा अभियान चलाया है। ऑल इंडिया ड्रग्स तस्करी के एक बड़े गिरोह का भांडाफोड़ इस सिलसिले में हुआ है। इसके साथ ही NCB ने भारी मात्रा में LSD ड्रग्स जब्त की हैं। एनएसबी NCB का दावा है कि उसकी तरफ से ये अब तक की सबसे बड़ी जब्ती है। बरामद ड्रग्स की कीमत साढ़े दस करोड़ रुपए से ज़्यादा बताई जा रही है। इस मामले में छह लोग गिरफ्तार किए गए हैं। ये गिरोह जो है इसका नेटवर्क पूरे देश में फैला हुआ था। NCB के मुताबिक ये लोग डार्क नेट के जरिए ड्रग्स की खरीद बिक्री में क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल कर रहे थे। डार्क वेब यानी डार्क नेट, इंटरनेट पर ये वो साइट्स हैं जिन पर छुपे हुए तरीके से ड्रग्स से लेकर बंदूकों और अन्य अवैध हथियारों, प्रतिबंधित वस्तुओं को खरीदने बेचने का काम किया जाता है। इस डार्क नेट के जरिए ही ड्रग्स की तस्करी भी धड़ल्ले से हो रही थी और पुलिस ने, NCB ने इसी से जुड़े एक गिरोह का भांडाफोड़ किया है।
NCB ने LSD यानी पार्टी ड्रग की दो दशकों में सबसे बड़ी खेप पकड़ी है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं NCB के डीडीजी ज्ञानेश्वर सिंह जी। सर, ये कैसे पूरा ऑपरेशन हुआ, कितने लोग पकड़े गए हैं और कितनी मात्रा में LSD ड्रग मिली है?
मुझे खुशी होती है ये बताते हुए कि हमारी NCB की दिल्ली जोन ने इस ऑपरेशन में दो केसेस में छह लोगों को गिरफ्तार किया है और लगभग पंद्रह हजार LSD ब्लॉट्स समेत अन्य ड्रग्स बरामद किए हैं। LSD एक खतरनाक सिंथेटिक ड्रग है जिसकी कमर्शियल क्वांटिटी सरकार ने 0.1 ग्राम निर्धारित की है। तो पाँच छः ब्लॉट्स की कमर्शियल क्वांटिटी हो जाती है, उसका लगभग ढाई हज़ार गुना हम लोगों ने रिकवर किया है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। साथ ही साथ ये चिंता का भी विषय है क्योंकि भारत में युवाओं में, छात्रों में इसका प्रचलन बढ़ा है, तो हम लोग इसको रोकने के लिए कृतसंकल्प हैं।
आ, सर, जो गैंग के लोग हैं, कहाँ कहाँ से कौन पकड़ा गया, क्या प्रोफाइल है उनका?
प्रोफाइल अगर आप बात करें तो सभी पढ़े लिखे टेक सेवी लोग हैं जो युवा हैं, 20-22 साल से लेकर 27 साल की उम्र के बीच हैं और टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक दूसरे के टच में थे, वर्चुअल आइडेंटिटी थी। अधिकतर लोग एक दूसरे को नहीं जानते थे और वर्चुअल आइडेंटिटी से परिचित थे।
आ, सर, जो टारगेट होते थे इनके, उनको कैसे ये ढूंढते थे, किस तरह से खोजते थे, क्या तरीका था?
टारगेट्स को ये लोग सोशल मीडिया साइट पे लुभाते थे और वहाँ से इनका परिचय होता था। ऑर्डर सोशल मीडिया साइट्स के थ्रू लेते थे और फॉरेन में डार्क वेब के माध्यम से और क्रिप्टो करेंसी के माध्यम से ड्रग्स मंगाते थे।
सर, ये ड्रग्स जो है आता कहाँ से है? ये खासतौर से यूथ में बहुत फेमस है, जैसा आपने बताया, कहाँ से आता है ये ड्रग, कैसे आता है?
ये LSD, मैंने बताया एक रेवेन्यू स्टैंप में लगभग दो ब्लॉट्स होते हैं, तो इसको इंपोर्ट करना बहुत आसान है। किसी भी कुरियर के पैकेट में आप कमर्शियल क्वांटिटी के ड्रग्स मंगा लेते हैं। तो ये आम तौर पे जो हमारा देखने में आया है, पोलैंड, नीदरलैंड, इस तरह के यूरोपियन कंट्रीज़ में मैन्युफैक्चर ज़्यादा हो रहा है और वहाँ से धीरे धीरे इंडिया में आ रहा है और इंडिया एक कंजम्पशन हब बनता जा रहा है।
क्या इस ड्रग्स को डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल है?
इसमें ना ही कोई मेटल होता है, ये तो कागज़ का टुकड़ा है जिसपे एक रासायनिक लेप लगा हुआ है। तो इसको डिटेक्ट करना किसी भी स्कैन के माध्यम से या डॉग्स के माध्यम से बहुत ही मुश्किल है।
सर, कुल कितने ब्लॉट आपने पकड़े हैं अभी तक बरामद किए हैं?
इन दो केसेस में हम लोगों ने पंद्रह हज़ार ब्लॉट्स पकड़े हैं अभी तक और इसमें फर्दर कार्रवाई जारी है।
क्या इसमें और भी कोई अलग से कार्टेल है, और भी सिंडिकेट है, और क्या इस पूरा जो सिंडिकेट है वो पैन इंडिया है?
बिल्कुल, ये सिंडिकेट पैन इंडिया है जिसके तार पोलैंड, नीदरलैंड, यूएस से लेके इंडिया में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक जैसी जगहों पे फैले थे और हमने यहाँ से गिरफ्तारियाँ भी की हैं। एनसीआर इसका मुख्य केंद्र था, इसका मेन सप्लायर राजस्थान से हमने उठाया है। और चूंकि अभी ऑपरेशन चल रहा है तो मैं सिंडिकेट का नाम या फर्दर कार्रवाई अभी शेयर नहीं कर सकता, पर हमारा काम अभी जारी है।
तो बिल्कुल दो दशकों में LSD यानी पार्टी ड्रग की सबसे बड़ी रिकवरी और जो NCB है उसका जो ऑपरेशन है वो लगातार इस पूरे मामले को लेकर लेकर जारी है। अभी एक और ड्रग कार्टेल है जिसकी जांच चल रही है।